हाई फ्रेंड वेलकम टू गेम ओफ इनिंग जैसा की 27 अप्रेल 2018 को ग्रेटेस रोयल रंबल सौधी के जिद्दा हमें होने वाला है जिसमें WWE के सारे टाइटल दाव पर होंगे केवल वुमिन्स टाइटल को छोड़के मैचिस भी अच्छे खासे बुक हैं इस इवेंट के लिए तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि इस इवेंट में 3-4 टाइटल चेंज होने की उम्मीद है मतलब इस इवेंट में जिन सूपर सर के पास टाइटल है वो यहाँ टाइटल हार सकते हैं और उनकी जगे निव चैंप्स हमें देखने को मिल सकते हैं अब वो कौन-कौन से टाइडल हो सकते हैं सौधी के इस इवेंट में उसी बारे में आज की इस वीडियो में बात करेंगे WWE और किरिकेट की इंट्रेसिंग अपडेट्स के लिए जुड़े हमारी विबसाइट gameofwinning.com से जैसा कि ये सब फैंस जानते ही होंगे कि सौधी का ये इवेंट वाकई बहुत बड़ा इवेंट होने वाला है और फैंस इसे मिनी रसल मीनिया भी कह रहे हैं इस इवेंट के लिए अच्छे खासे मैचेस सामने आ चुके हैं वहीं इस इवेंट से पहले WWE ने सुपरिस्टार शेक अप भी करा था जिससे कुछ मैचेस के अपोनेंट्स ने अपने अपने ब्रांड भी बदल लिए वैसे सूपरिस्टार शेकप से पहले ये भी कहा जा रहा था कि यूएस टाइटल और इंटर कॉंटिनेटल टाइटल अपने ब्रांड बदल सकते हैं लेकिन ऐसा हुआ नहीं बट अब यूएस टाइटल और इंटर कॉंटिनेटल टाइटल के मैचेज में अपोनेंट्स अपन बन चुके हैं अगर वाकई ये टाइटल ब्रांड नहीं बदलते हैं इस इवेंट में तो इन मैचिस के रिजल्ट तो पहले से ही लीक हो चुके हैं कि कौन जीतेगा और लगता है कि इन दौनों टाइटल को लेके डबुड़ डबुई यहां फैंस को शौक दे सकती है और इन इवेंट में 100 मिलियन डॉलर से लेके 200 मिलियन डॉलर तक खर्च हो चुका है बापजू दिसके ये दौनों टाइटल वैसे तो मिट काड लेवल के टाइटल है लेकिन कहीं न कहीं इनकी स्टोरी लाइन में गजब का मज़ा होता है अगर वाकई टाइटल ब्रांड बदलते हैं महीं बात करूं थर्ड टाइटल की तो जिसके चेंज होने के चांसेज हैं वो हो सकता है युनिवर्सल टाइटल और रोमन रेंज यहां जीत के युनिवर्सल चेंपियन बन सकते हैं महीं बात करूं फोर्स टाइटल के चेंज होने की तो उसमें थोड़ा कन्फ्यूजन क्योंकि बचे हुए टाइटल में WWE Championship, SmackDown Tag Team Championship और Cruiser Weight Championship भी बचे हैं तो हो सकता है यहाँ Cruiser Weight टाइटल चेंज हो जाए वैसे WWE ने इस इवेंट के लिए अच्छी खासी तैयारी करी है और देखना होगा कि WWE इस इवेंट में कुछ ट्विस्ट डालती भी है या नहीं अगर ऐसा नहीं हुआ तो यह बड़ा इवेंट भी शायद फेल हो जाए अगर WWE ने इसमें ट्विस्ट नहीं डाले आपको क्या लगता है कि इस इवेंट में कौन-कौन से 3-4 टाइटल चेंज हो सकते हैं कमेंट करके जरूर बताइएगा फिलाल इस वीडियो में इतना ही पसंद आतो लाइक और शियर करें और बैल आइकन को जरूर दबाएं आपसे मुलाकात होगी नेक्स वीडियो में थैंक यू